पाकिस्तान की टीम ने पहली बार जीत हासिल की है इस जीत से पाकिस्तान के नेताओं का दिमाग सातवे आसमान पर पहुँच गया है पहले पाकिस्तान सरकार के ग्रही मंतरी शेक रशीद ने शर्मनाक बयान दिया और अब उनसे भी ज्यादा शर्मनाक और बेतु का बयान दिया है पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने इमरान खान ने हाल ही में हुए भारत और पाकिस्तान मैच में भारत की हार का मजाक बनाया भारत का मजाक बनाने वाले इमरान शायद भूल गए हैं कि T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान इससे पहले कभी भारत को हरा नहीं पाया था किसी देश के प्रधान मंत्री का ऐसी बेतु की बाते करना शर्मनाख है दरसल इमरान खान ने साउदी अरब की राजधानी रियाद में भारत का मजाक उडाते हुए कहा कि हमारे चीन के साथ अच्छे संबंध है पाकिस्तान को भारत के साथ संबंध सुधारने की जरूरत है लेकिन कल ही तो पाकिस्तान ने भारत को हराया है इसलिए अभी भारत के साथ बात करना सही वक्त नहीं है इमरान खान ने आगे कहा कि दोनों देशों के बीच सिर्फ एक ही मुद्दा है और वो है कश्मीर इमरान खान खुद एक खिलाडी रह चुके हैं उनका ऐसा बयान देना खेल भावना के खिलाफ है भारत पर टिपणी करने से पहले इमरान खान को अपना घर सम्हालना चाहिए पाकिस्तान इस वक्त अब तक के सबसे बड़े आर्थिक संकट से जूज रहा है हाल ही में विश्व बैंक की एक रिपोर्ट में बताया गया था कि पाकिस्तान विदेशी करजे में डूबे टॉबे टॉप 10 देशों की सूची में शामिल हो गया है मजाक उडाना क्या होता है वो आपको इस तस्वीर में दिखाते हैं इस तस्वीर में आपको इमरान खान दिख रहे हैं पाकिस्तान के विदेश मंतरी शाह मैमूद कुरेशी है जो भारत और पाकिस्तान मैच के मजे ले रहे हैं इस तस्वीर को ट्वीट करते हुए इमरान खान ने पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को बधाई दी थी, अब ये तस्वीर ही इमरान खान के लिए जी का जंजाल बन गई है। पाकिस्तान की प्रमुख विपक्षी पार्टी, पीमल नवाज की निता मरियम नवाज ने इमरान खान की इसी फोटो को शेर करते हुए लिखा कि लोग इस देश में घूक, महंगाई और अयोग्यता से मर रहे हैं और उन्हें देखिए मैच का मजा ले रहे हैं। चलिए इमरान खान को एक नसीहत देदेते हैं। जैसे ही जीत का नशा उनके सर से उत्रे, तो एक बार बरबाद हो चुकी पाकिस्तान की अर्थ विवस्था और अंतर राश्ट्रिय प्रतिबंधों पर भी एक बार ध्यान देदें। क्योंकि यही वो कारण हैं जिनकी वज कर दोकी जिनकी आर अंतर झार अंतर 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 योंकित देदें।